क्वेश्चन लगाने की कोशिश करता हूँ, ये मान के ये क्वेश्चन हमको आता नहीं है। क्वेश्चन है tan A tan A tan B. देखिए ये क्वेश्चन है आपका under root tan A tan B. पार साहब, भाई साहब को कुछ समझ में आ रहा है हम जो पढ़ा रहे हैं? हम्म, मजा आ रही है? कुछ बोल रहा था क्या? कुछ बोल रहा था क्या? अच्छा अच्छा बोल रहा था, पढ़ रहा है कुछ? उसको पेरीमीटर वगैरह पढ़ना था तो हम कहा पेरीमीटर के लिए पहले प्लेन फिगर के बारे में पढ़ाई कर ली जाए कि व्हाट इज प्लेन फिगर, तब पेरीमीटर पढ़ाया जाए। अच्छा, तो ये आपका क्या आ गया, tan A tan B plus tan A cot B upon sine A sec B, sine A into sec B और आएगा minus sine square B minus sine square B upon cos square A. जरा समझने की कोशिश करिएगा। देखिए हमें जो प्रूफ करके लाना है वो प्रूफ करना है is equal to tan A, यानी इक्वल टू में टेन ए चाहिए, यानी आपको एंगल बी गायब करना है यहाँ से, है आदित्य साहब देखिए क्वेश्चन यही है और उसमें टेन ए प्रूफ करना है आपको is equal to tan A, और गिवन है कि A plus B is equal to ninety, तो हमें यहाँ बी को गायब करना पड़ेगा। तो बी के क्या रखेंगे हम, अगर हम बी को गायब करेंगे तो बी की वैल्यू यहाँ क्या रखी जाएगी, 90 माइनस ए रख देते हैं। तो ये आ गया under root of tan A, इसको लिख दिया tan 90 minus A plus tan A into cot 90 minus A upon sine A into sec 90 minus A minus sine square 90 minus A upon cos square A. हमने कुछ नहीं किया है, हमने केवल अपना जो बी एंगल है उसको हमने ए में कन्वर्ट कर दिया है, है ना। तो देखो ध्यान से, tan 90 minus A cot A होता है, cot 90 minus A tan A होता है, तो जो भी फार्मूले हैं उन्हें अप्लाई कर दीजिए। ये स्टेप नोट करिए, फिर हम डायरेक्ट करते इसी में नोट करेंगे। स्टेप नोट कर लिया? हाँ स्टेप नोट करिए। आदित्य साहब समझ में आ रहा है? हाँ, ये ना समझिएगा पार्थ का क्वेश्चन है। पार्थ कैमरे के बहुत नज़दीक हमको लगता है, क्लोज बहुत ज़्यादा है। चलिए कोई बात नहीं।
मैं इसी में लिखना चाहता हूं इसलिए हमने इसको रब नहीं किया, मतलब इसी में लिखेंगे। नोट कर लिया? आप देखो जरा, tan 90 माइनस ए क्या होता है, कॉट ए, तो मैंने इसको हटा दिया, इसकी जगह रख दिया हमने कॉट ए, कॉट ए। अच्छा, कॉट 90 माइनस ए क्या होता है, टेन ए, तो हमने इसको हटा दिया, इसको रख दिया tan A, tan A. Sec 90 minus A को हटा दिया, काहे में कन्वर्ट होगा, कॉसेक ए, और साइन 90 माइनस ए को हटा दिया तो काहे में चेंज होगा, कॉस ए, तो आ गया कॉस स्क्वायर ए। यहां तक बात समझ में आई? अब देखो टेन और कॉट में क्या रिलेशन दिख रहा है आपको, ये एक दूसरे के रेसिप्रोकल है, तो इसको काट के वन लिखा जा सकता है, वन, और plus tan A into tan A क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर ए अपान ये क्या आएगा, साइन ए और कॉस ए के में क्या रिलेशन है, ये भी तो रेसिप्रोकल है, तो अपान में वन आ जाएगा, माइनस ये कट के वन आ जाएगा। जरा देखिए यहां तक बात समझ में आई ना? तो अगर इसको हम ब्रैकेट हटा पूरा आप लिख दें तो one plus tan square A minus one, one one cut गया, root tan square A is equal to tan A. क्या दिक्कत उसमें? हमने कुछ नहीं किया, जो बी एंगल है उसको हटा दिया, उसको ए में कन्वर्ट कर दिया by using the relation A plus B is equal to 90। और कुछ क्या गिवन है बोले आप? Tan A is equal to 1। ये बताइए, अगर मैं Trigonometrical ratio की बात ना करूं तो टेन ए वन किसकी वैल्यू होती है? टेन में वन किस एंगल की वैल्यू होती है मालूम है ना? नहीं देखिए दो चीजें अभी हम दो तरीके से बता रहा हूं। टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू होती है तो A is equal to forty five होगा। अब आप ये कह सकते हैं कि भाई ये जो क्वेश्चन आप बता रहे हो 45, ये अभी उस एक्सरसाइज में तो आया नहीं है, तो आप 45 बता ही दे रहे हो। तो अभी हम दूसरी तरीके से बता रहा हूँ। टेन बी क्या गिवन है, रूट थ्री टेन में किसकी वैल्यू होती है, this is value of tan sixty degree, तो बी कितना हो गया 60 डिग्री। अब किसकी वैल्यू निकालनी है आपको, एक minute, cos A cos B minus sine A sine B, वो root two plus one upon two root two आ रहा होगा, नहीं पता नहीं क्या आ रहा होगा, देख लीजिए। देखिए कॉस ए बोले तो cos forty five degree into cos B बोले तो sixty degree minus sine A बोले तो साइन सिक्सटी डिग्री और साइन बी बोले साइन ए बोले तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री और साइन सिक्सटी डिग्री रख दो value. Cos forty five one by root two, cos sixty one by two, इसमें वन बाई रूट टू और रूट थ्री बाई टू, तो ये आपका one minus root three upon two root two हो गया। यही आ रहा है ना आंसर?
हाँ यही बोल रहा है ना। अब देखिए <clears throat> इसको नोट करिए, फिर हम बात करते हैं। समझ में आई बात, नहीं आई? अरे भाई one by root two into one by two में न्यूमरेटर न्यूमरेटर का मल्टीप्लाई होता है, ऊपर ऊपर का, नीचे नीचे का मल्टीप्लाई होता है, यही बताना पड़ेगा। तो देखिए, देखो देखो one into one, one by two root two आएगा, और माइनस यहां पर क्या है, वन इंटू रूट थ्री, तो रूट थ्री ऊपर हो गया, नीचे टू रूट टू आएगा। अब दोनों ही केसेस में आपको डिनोमिनेटर सेम दिख रहा है ना, जब एलसीएम लेंगे तो ऊपर one by one minus root three आएगा, नहीं आएगा। अब देखिए अगर यही क्वेश्चन मान लिया एंगल्स एग्जैक्ट ना दिए होते तो क्या करते, देखो ध्यान से ये नोट कर लिए फिर हम बताएं। हो गया ना। अब जरा समझिएगा एक मिनट, बाहर साहब समझ में आया? अब मान लिया आपने कहा भाई ठीक है एंगल मान लिया ऐसे कुछ वैल्यू दी हुई हैं जिनके एंगल्स हम नहीं जानते, भाई वन चलो ठीक है मालूम है फोर्टी फाइव डिग्री, मान लिया ये वन बाई थ्री लिखा होता तो हम क्या करते? देखिए ये टेन ए वाला अगर हम हिसाब से देखें परपेंडिकुलर अपान बेस, तो अगर हम एक डायग्राम रफली बना लें आपका ए वाला, तो वन अपान वन ये अंडर रूट टू आ जाएगा पाइथागोरस थ्योरम से आ जाएगा ना। आप बहुत परेशान लग रहे हैं पार्थ साहब, कोई दिक्कत है? नहीं बताएं कुछ, कोई कहानी सुनाए हम तो रिलैक्स द माइंड, गाना वाना सुनाए कोई, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। देखो ये स्टैंड भी दिया है, ये भी एक अपनी तरफ से डायग्राम बना लें। अब आप कहेंगे आप डायग्राम क्यों बना रहे हो, पी अपान बी लगाओ ना। एक कंफ्यूजन की स्थिति यहां पर है। देखो पी अपान एच जो भी लगाना होगा, बी के केस में कुछ और होगा और, और ए के केस में कुछ और होगा, इसलिए हम डायग्राम बना रहे हैं। तो ये भी रूट थ्री अपान वन होगा। अब बताओ ये हाइपोटेन्यूज क्या निकलेगा, टू निकलेगा, डायरेक्ट कर दिया हमने।
अब देखिए जब हमको कॉस ए निकालना होगा, ये डायग्राम समझ में आया कि नहीं आया? ये पाइथागोरस लगा दी हमने इसमें ना, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री प्लस वन का square one, three plus one four, four का रूट आपका टू हो गया। अब हमको कॉस ए होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो कौन से ट्रायंगल के पास जाएंगे? इसके पास। तो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज क्या निकलेगा? One by root two into, जब कॉस बी की बात करेंगे तो हम ये देखेंगे one by two minus sine A, यहां जाएंगे one by root two into sine B, यहां जाएंगे root three by two. Solve कर लेंगे अब इसको। तो अब देखिए चूंकि यहां पर जो वैल्यूज दी हुई हैं वो स्टैंडर्ड एंगल्स की हैं, zero degree, thirty, sixty, forty five, ninety हम जानते हैं, तो वो, वो अप्लाई करो। और अगर ऐसी वैल्यू हो जिनके एंगल्स हम नहीं जानते तो फिर you apply the this method. ठीक है, और कोई कुछ पूछना है? अच्छा, इसमें लास्ट height and distance खोलिए, आपके पास होगा Heights and Distance, उसके क्वेश्चंस आज डिस्कस करेंगे। अच्छा नहीं, सबसे आइडेंटिटी वाले सबसे लास्ट में देखिए, सबसे लास्ट चैप्टर कौन सा है? ये trigonometry में ही लास्ट चैप्टर क्या है? ये शायद हाँ उसी की बात कर रहे हैं। अब जरा समझिएगा। हम्म, देखिए अब हम बात करने जा रहे हैं height and distance की। इसका पहले लॉजिक समझिएगा, लफड़ा क्या है। अगर आपको कोई बहुत दूर है कोई मीनार दी हुई हो, मिनारेट जिसको कहते हैं, और हम कहें इसकी height निकालो, तो आप पैदल जाके उसके नज़दीक पहुंच गए और वो 100-200 फीट के ऊपर है तो चढ़ जाओगे क्या उसके ऊपर? नहीं चढ़ सकते आप। तो हम उसकी वैल्यू कैसे निकालेंगे? हम एंगल्स की हेल्प से उसको निकालेंगे। ठीक है, तो वहां पर हम बात करते हैं height and distance की। किसी मीनार की height निकालनी हो, किसी माउंटेन की height निकालनी हो, तो हम इसकी हेल्प से निकाल सकते हैं। कैसे? इसमें दो वर्ड आएंगे बार बार, एक आएगा angle of elevation, angle of elevation, और एक आएगा angle of depression, angle of depression. देखिए <clears throat> एक सिंपल सी लैंग्वेज में आपको बता देता हूं। आप जहां पर खड़े हैं, ये मान लीजिए कि आपकी आंख हॉरिजॉन्टली ऐसे देख रही है, ठीक है। अब किसी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए आपको अपनी आंख को जितने डिग्री से झुकाना, सॉरी उठाना पड़ता है, इसको कहते हैं एंगल ऑफ एलिवेशन। समझ में आई बात नहीं आई? जैसे आप नीचे खड़े हुए हैं, अपनी height को नेग्लिजिबल मान लीजिए, आप एक पॉइंट हैं, जब तक आपसे कहा ना जाए कि इतने फिट height पे हम खड़े हैं तब तक हम ग्राउंड पे रहेंगे। और हम, अब आप कहेंगे साहब मेरी आंख तो मेरे पैरों से थोड़ा height पे रहती है, हम तो मेरी बहुत height है, वो फिलहाल मीनार की height से तुलना में आप कुछ नहीं है, ठीक है। तो आप एक पॉइंट ऑब्जेक्ट हैं और आपकी आंख किधर देख रही है, ग्राउंड के पैरेलल देख रही है, ठीक है। अब अगर मीनार की या टावर का height टॉप देखना हो तो क्या करेंगे आप, आपको अपने आंख को ऐसे उठाना पड़ेगा ना। तो जितने एंगल से आपने आंख को उठाया that is called angle of elevation. पहली बात समझ में आ गई क्या होता है। अब मान लिया आप किसी मीनार पे खड़े हैं, height पे खड़े हैं, टावर पे खड़े हैं, माउंटेन पे खड़े हैं। अब माउंटेन पे खड़े थे, मान लीजिए आप हॉरिजॉन्टली देख रहे हैं सीधे, ठीक है। अब आपको ग्राउंड पे कोई चीज देखनी है तो आपको अपनी आंख को झुकाना पड़ेगा। तो किसी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए अपनी आंख को जितने डिग्री से झुकाना पड़ता है वो एंगल ऑफ डिप्रेशन है। मतलब समझिएगा, जैसे मैं फर्स्ट केस में बात करूं, अगर ये कोई टावर है, ये टावर मान लिया ए बी एक टावर है और ये इसका ग्राउंड है और हम इस ग्राउंड पे सी पॉइंट पे खड़े हैं, तो ये मान के चलेंगे कि ग्राउंड हम मतलब एक पॉइंट, हम मतलब नहीं कि मेरी height बहुत है, मैं एक पॉइंट हूं और मेरी आंख पहले किधर है, पैरेलल टू द ग्राउंड। अब अगर आपको टावर का टॉप देखना तो क्या करेंगे, you have to raise your eyes like this, अपनी आंख को ऐसे उठाना पड़ेगा। तो आपने अपनी आंख पहले आपकी ऐसे थी और ऐसे उठा के यहां ले गए, तो अपने आंख को आपने थीटा डिग्री से उठा दिया, तो this angle is called angle of elevation, यही एंगल ऑफ एलिवेशन है। समझ में आई बात? अच्छा, सेकंड केस में क्या हो रहा है, ये दोबारा वही टावर है लेकिन अब हम टावर के ऊपर हैं। ये बुर्ज खलीफा वाला टावर मान लेते हैं, नाम सुना होगा आपने, हमने भी नाम ही सुना है, सुना है बड़ा सुंदर बनाया गया है। हाँ, हम चाहते हैं कोई हमारा स्टूडेंट घूमने जाए और हमको भी घुमाने ले जाए। बोले अच्छा बेटा अच्छे मिले हो। खैर सुनो, मैं इसके टावर में ऊपर हूं, तो ये मान लेते हैं मैं किधर देख रहा हूं, मैं हॉरिजॉन्टली सीधे देख रहा हूं, ठीक है। अब ये ग्राउंड है और ग्राउंड पे किसी पॉइंट को देखना है, देखो आपको अपनी आंख को हॉरिजॉन्टल से ऐसे झुकाना पड़ेगा, तो ये आपने इसको झुका दिया। ये जरा देखिए, ये एंगल, ये जो आपने झुकाया है अल्फा, इसी को कहते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन। ये क्या कहलाता है, ये जो लिखा हुआ है एंगल ऑफ डिप्रेशन। समझ आई बात? अब वो एक अलग की बात है कि भाई ये एंगल और ये एंगल सेम होता है, वो एक अलग की बात है। क्यों सेम होता है, क्या नाम इसका, दोनों का नाम क्या है, अल्ट हाँ अल्टरनेट एंगल्स हैं, इसलिए वो इक्वल मान लेते हैं। सॉरी मान क्यों लेते हैं, होते हैं, लेकिन ये अल्फा डिप्रेशन है। बहुत लोग ये अल्फा जल्दबाजी ये नहीं है, ध्यान रखिएगा। आप height पे ऐसे देख रहे हैं और किसी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए आंख को झुकाया, तो इससे जितने एंगल से झुकाया वो एंगल ऑफ डिप्रेशन है, तो दिस झुकाया एंगल इज अल्फा। समझ में आया कोई? Angle of elevation, angle of depression. अब कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। height and distance खोलिए, हाँ हाँ नोट कर लीजिए। तुम दोनों का आपस में संपर्क होता है, पार्थ एंड आदित्य, कि, कि दोनों अलग अलग गैंग के हो? <laughs> दोनों अलग अलग गैंग के हो कि आपस में कोई संपर्क है? नहीं, ऐसा करो ना, नहीं नहीं नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जैसे height and distance पढ़ाना है तो तुम ऐसा किया करो, अपनी बुक की फोटो जो है ना पीडीएफ, वो उस पेज की भेज दिया करो, तो क्वेश्चन सेम मैच हो जाया करेंगे, क्योंकि पार्थ की बुक के क्वेश्चंस हमारे साथ मैच करते हैं। तो मेरे पास बुक रखी हुई है ना, टेंथ की है क्या तुम्हारी? नाइन टेंथ कंबाइंड है क्या? हाँ टेंथ की मेरी भी पास भी टेंथ की, अब नाइन्थ तो पढ़ी चुके हो, नाइन्थ का क्या हो, मैं टेंथ की हमारे पास है, एडिशन में ये है। हम्म, हाँ, हम हमारी ज़्यादा सुंदर है, चलो तुम्हारी अच्छी होगी। खैर, तो ऐसा करते या जिस जिस चैप्टर को पढ़ाना हुआ करे, आ, मेरा नंबर नोट करिए आदित्य साहब, एट एट नंबर नोट कर लीजिए। ग्रुप ग्रुप में था ना, अच्छा ग्रुप में नंबर है ना हमारा, तो तुम ऐसा करना कि अपना नंबर सेंड कर देना, या ग्रुप में उस, हम इसलिए ग्रुप में नहीं भेजेंगे, ग्रुप में मैथ्स के सब बच्चे नहीं जुड़े हैं ना, तो हम आपको उस पेज की जो है फोटो भेज देंगे जिस पेज के क्वेश्चन डिस्कस किए जा रहे होंगे, ठीक है। और आपको जो क्वेश्चन डिस्कस करना हो वो बता दोगे, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ भी हो जाएगा। अच्छा, आप क्वेश्चन पे आते हैं, जरा जरा खोलिए वो एग्जाम्पल्स तो लगाएंगे आप। अब जरा एक चीज समझिएगा, कुछ चीजें तो आपको समझनी पड़ेंगी। ये समझ में आ गया होगा एलिवेशन डिप्रेशन होता क्या है। देखिए, अब हमको जब हम डायग्राम बना लेंगे तो हमको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि इस एंगल के हिसाब से परपेंडिकुलर क्या है और बेस क्या है और हाइपोटेन्यूज क्या है। मतलब टावर दिया हुआ है, टावर की height दी हुई है, बेस की distance दी हुई है, ठीक है। ये वाली मान लिया स्लोप ऐसे दी, अगर दी हुई है ये ऐसे इस प्रकार से, तो आप जानते हैं कि 90 डिग्री के सामने हाइपोटेन्यूज होता है। जिस एंगल को हम कंसीडर कर रहे होते हैं उसके सामने की साइड को हम परपेंडिकुलर कहते हैं। तो ये नाम आपको मालूम है, ठीक है। हम कुछ क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हाँ, तुम पूछोगे क्या? हम ही पूछते हैं, हम ही बात करते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन हैं। और देखिए, जैसे उन्होंने कहा, पहले एग्जाम्पल लेते हैं एक आध, पहला पहला एग्जाम्पल बड़ा अच्छा एग्जाम्पल दिया हुआ है।
ये कह रहे हैं कि tower is ten root three metre high, एक टावर है वो ten root three metre high है। तो अब ये तो हम जानते हैं टावर कैसा होता है, तो ये एक एग्जांपल मैं कर रहा हूं। एक टावर है, मान लेते हैं A B is a tower, और ये कह रहा है कि ये hundred root three metre high है, हंड्रेड रूट थ्री मीटर इस टावर की height है। Find the angle of elevation of its top from a point hundred metre away from the foot. इसके फुट से, फुट माने ये, इसके फुट से हम हंड्रेड मीटर distance पे हैं और यहां पर हम खड़े हुए हैं सी पॉइंट पे, यानी कि हम खड़े हैं मतलब हम मतलब एक पॉइंट ऑब्जेक्ट जो एक सीधे ग्राउंड पे देख रहा है। अब आपको इसका टावर का टॉप देखना है तो आपको आंख को ऐसे उठाना पड़ेगा, तो ये हो गया, आंख को उठा दिया, ये होगा angle of elevation theta. Diagram समझ में आ गया। अब अगर इस डायग्राम के हिसाब से देखा जाए तो इस थीटा के हिसाब से इस साइड का नाम क्या है और नीचे वाली साइड का नाम बेस, तो ये परपेंडिकुलर गिवन है और ये बेस गिवन है। अब जो आपके Trigonometrical ratio हैं उनमें से कौन रेशियो है जो परपेंडिकुलर बेस के टर्म में दिया जाता है? टेन। तो आप कहेंगे in this triangle tan theta is equal to A B upon A C. A B की वैल्यू दी हंड्रेड रूट थ्री, बी सी की दी हंड्रेड, तो ये अंडर रूट थ्री आ गया टेन थीटा। अब अगर हम आपसे कहें भाई रूट थ्री बताइए टेन में किस एंगल की वैल्यू होती है, तो वो फट से टिप पे आपकी मालूम होना चाहिए, सर दबाने से काम नहीं चलेगा। Tan sixty degree, this is the value of tan sixty degree. तो अगर हम कंपेयर करेंगे थीटा क्या आ जाएगा, सिक्सटी डिग्री। तो इस प्रकार से एंगल ऑफ एलिवेशन निकालेंगे। एक टावर है hundred root three metre high है और ग्राउंड से हंड्रेड मीटर distance पर आपको, अब देखो इसको जरा समझिएगा, हमने अगर आपसे कहा टावर की height निकालो तो क्या करेंगे आप, और टावर से कितनी दूर है ये हमने आपको दे दिया, तो आप कुछ इंस्ट्रूमेंट होते हैं उनकी मदद से हम इस एंगल को नाप लेंगे और इस फार्मूले को लगा करके हम टावर की height निकाल सकते हैं। ठीक है, इसको अब देखिए पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और प्रैक्टिकली आप ऑब्जर्व करिए कि ये फिगर कैसा रहा होगा, अपने आप समझ में आ जाएगा। ये कह रहे हैं कि एक टावर है, a tower stands vertically on the ground. एक टावर जो है ग्राउंड पे वर्टिकली खड़ा हुआ है। From a point on the ground 20 metre away from the foot of the tower. Tower के फुट से 20 मीटर दूर हम एक ग्राउंड एक पॉइंट पर हैं, ये 20 मीटर दूर हम हैं। The elevation of the top of the tower, हम यहां से इस टॉप को देख रहे हैं तो जो एलिवेशन बना है वो 60 डिग्री है, तो कह रहे हैं height ऑफ द टावर निकालो। अब ये तो क्वेश्चन बिल्कुल सिमिलर हो गया, कि आपके एंगल के हिसाब से एच और 20 में कौन रिलेट करता है, <clears throat> टेन। तो अगर मैं यहां पर टेन सिक्सटी कर दूं, tan sixty degree is equal to perpendicular A B upon hypotenuse हो गया ए सी। टेन सिक्सटी की वैल्यू हम जानते हैं under root three, A B मुझे निकालना है और ए सी है ट्वेंटी, तो एच की वैल्यू क्या आ जाएगी, twenty under root three metre. तो एक तो ये ऑप्शन आपका हो गया, कहीं दिया होगा। ये भी हो सकता है कि रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री की वैल्यू क्या होती है, रूट टू रूट थ्री याद होने चाहिए, बहुत ही पॉपुलर वैल्यू इसकी है। क्या होती है, हैं? <clears throat> देखिए, हाँ वेरी गुड, रूट टू होता है वन पॉइंट फोर वन फोर और रूट थ्री होता है वन पॉइंट सेवन थ्री टू। <clears throat> अब जितने डिजिट तक आपको लेना है, ये हम तीन डिजिट बना दिया, तो ये वैल्यू याद होनी चाहिए। तो मान लिया आपका आंसर ये ऑप्शन आया हुआ है, हो सकता है आपके आंसर में ये ऑप्शन दिया हो वन पॉइंट सेवन थ्री टू, तो मल्टीप्लाई करके जो वैल्यू आएगी निकाल लेंगे। This is the height of the tower. जैसे एक लैडर वाला प्रॉब्लम है, कुछ भी ले लो, मैं रैंडमली डिस्कस कर रहा हूं। जैसे मैं फोर्थ क्वेश्चन ले रहा हूं इसका, आर डी शर्मा का फोर्थ क्वेश्चन। देखिए फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है कि the electric pole of ten metre high, ये तो हम जानते हैं इलेक्ट्रिक पोल सीधा खड़ा होता है, तो हमने कहा ये एक इलेक्ट्रिक पोल है, जैसा बोलते जाएं आप डायग्राम बनाते जाओ, ये भी एक इलेक्ट्रिक पोल है और इसकी इन्होंने जो height दी है वो टेन मीटर दी है। तो कह रहे हैं कि the electric pole is ten metre high, a steel wire tied to the top of the pole to affix at the point on the ground to keep the pole upright. देखो पोल को सीधा करने के लिए आप क्या करते हैं, पोल के टॉप से एक तार को खींच के जमीन पे गाड़ देते हैं, बांध देते हैं। <clears throat> तो ये कह रहे हैं कि यहां से एक ग्राउंड है और यहां से एक स्टील वायर को इस प्रकार से टाइट कर दिया गया। ऐसे होता ना, देखा होगा पोल को, जैसे पोल गिरे ना उसको ऐसे टाइट कर देते हैं। अच्छा, फिर कह रहे हैं if, if the wire makes angle 45 degree with the horizontal through the foot of the pole, यानी हॉरिजॉन्टल से अगर ये 45 बनाए, ये ध्यान रखिएगा कि ये एंगल हॉरिजॉन्टल से दिया है कि वर्टिकल पोल से दिया है, ये ध्यान रखिएगा, मतलब दो चीजें अलग अलग हैं। तो कहते हैं अगर ये 45 डिग्री बनाए then Find the length of the wire, wire की लेंथ निकालना है। अब वायर सिंपल सी बात ऐसे बांधा जाता है। अब आपके डायग्राम के हिसाब से ये दो, दो साइड दी हैं, इनके शुभ नाम क्या हैं? <clears throat> गुड नेम प्लीज। यानी ये परपेंडिकुलर दिया है और, और हाइपोटेन्यूज दिया हुआ है, है ना। तो आपके डायग्राम के हिसाब से P और H दिया हुआ है और P और H में कौन सा Trigonometrical ratio रिलेट करता है, लगा दीजिए। तो साइन, अब देखिए हाँ कॉसेक तो साइन का रेसिप्रोकल होता है, वो भी लगा सकते हैं, लेकिन चूँकि मेन तीन साइन कॉस टेन होते हैं तो पहले उन्हीं को रेस्पेक्ट दो, फिर वो उनके रेसिप्रोकल लेंगे। कॉसेक भी लगा सकते हैं। तो साइन 45 is equal to perpendicular हो गया ए बी और हाइपोटेन्यूज हो गया ए बी सी। तो साइन 45 की वैल्यू क्या होती है, क्विक बताइए। One by root one upon root two. तो वन अपान रूट टू और ए बी की वैल्यू है टेन और बी सी की वैल्यू पता नहीं, हमने एक्स माना है, तो बी सी की वैल्यू आएगी टेन अंडर रूट टू। अब रूट टू अगर रख देते हैं वन पॉइंट फोर वन फोर, तो फोर्टीन पॉइंट वन फोर मीटर का वायर है जो इसको सीधा खड़े करने के लिए इस प्रकार से बांधा गया है और ग्राउंड से 45 डिग्री पे। कहाँ ऐसी हो गया, हर जगह ग्राउंड से थोड़े पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है उस हिसाब से लिखेंगे ना। अगर आपसे ये पूछते कि बताइए वो जो हमने बा-, तार को बांधा है वो इसके फुट से कितनी दूर है, तो आप टेन लगा सकते हैं, कॉस लगा सकते हैं, जो चाहे वो लगा दें। एक और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। मैं ऐसे ही बोल रहा हूं, कोई मतलब नहीं है उसमें क्या लिखा है, क्योंकि सबका मतलब एक ही लिखा हुआ है। अलग-अलग टाइप के डायग्राम है, अलग-अलग लोग ऑब्जर्व कर रहे हैं उसको। क्वेश्चन कह रहा है कि vertical tower stands on a horizontal plane. अच्छा, एक वर्टिकल टावर है, एक ये एक वर्टिकल टावर है, ये टावर है ए बी, ठीक है, and is surmounted by a vertical flag staff of height 5 metre. Flag staff मतलब उसके ऊपर एक झंडे का डंडा लगा है, झंडा लगा है एक तरीके से समझिएगा, इसके ऊपर एक झंडा लगा हुआ है, ऐसे ऐसे यहाँ पर एक झंडा लगा हुआ है बीसी तक, और कितने height का लगा हुआ है, 5 मीटर height, height का लगा है, यानी बी से लेकर के सी तक की जो height है वो 5 मीटर है, ऐसा बोला इन्होंने।
At a point on the plane, एक प्लेन पर ये जो इसका ग्राउंड है यहां पर एक पॉइंट है D. At a point on the plane the elevation of the bottom and the top of the flag staff. ये झंडे का डंडा है, इसका ये बॉटम है, ये टॉप है। अब कह रहे हैं कि इस पॉइंट से इसका बॉटम देखा गया पहले। अब बॉटम देखने का मतलब होता है आपने आंख को ऐसे उठाया और बॉटम के स्टेट में आप ले गए, तो ये जो एंगल है वो दिया 30 डिग्री, यानी ग्राउंड से 30 डिग्री। और अब आप इसके टॉप को देखा आपने, तो आंख को यहां तक उठाया आपने, तो ये पूरा एलिवेशन है 60 डिग्री। तो आपसे कहा find the height of the tower, height of the tower निकालना है। ये एच, ये टावर ए से बी तक है। आपको दिख रहा होगा कि जो निकालना है तो अच्छी बात है, एक और साइड होनी चाहिए तो गड़बड़ कर रहा है, वो साइड दी भी हुई है, मतलब यूज करनी पड़ेगी आपको। ये वाली साइड जो है ना, ये हमको यूज करनी पड़ेगी। तो मैंने इसको क्या मान लिया, एक्स मान लिया। आपको दो ट्रायंगल दिख रहे होंगे, तो अब हम करेंगे क्या, एक दोनों ट्रायंगल में एच भी आएगा और एक्स भी आएगा, नहीं आएगा तो हम किसी भी तरीके से एक्स को गायब कर देंगे। देखो पहले छोटा ट्रायंगल लेते हैं, in triangle A B D कौन सा Trigonometrical ratio लगाया जाए इसमें, साइड्स के हिसाब से दो साइड्स के नाम क्या हैं, हाँ हाँ, यानी कि क्या साइन कॉस टेन में क्या लगाए, हाँ तो टेन लगा देते हैं, तो आएगा tan thirty is equal to A B upon A D. Tan thirty की वैल्यू क्विक, मैं पीछे ना पलटिए, one by root three. A B की वैल्यू पता नहीं, एच, ए डी की वैल्यू एक्स। हमको गायब क्या करना है, यहां से एक्स को गायब करना है, तो ऐसा करते हैं यहां से एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं, क्या आएगा अंडर रूट थ्री एच। तो जहां पर इस्तेमाल करना होगा वहां पर हम एक्स क्या यूज कर देंगे। अब बड़ा ट्रायंगल देखिए, right angle triangle A C D, in triangle A C D tan sixty लगा दें तो परपेंडिकुलर आएगा ए सी और बेस आएगा ए डी। टेन सिक्सटी की वैल्यू रूट थ्री, और ए सी क्या है, h plus five upon x, तो आएगा under root three x is equal to h plus five. किसे गायब करें हम, हमको चूंकि एच की वैल्यू चाहिए तो मैं एक्स को गायब कर देता हूं, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर वन से एक्स की वैल्यू उठा के यहां रख दो, तो by equation one putting the value of x, by equation one putting the value of x, putting x, putting is a wrong word, हम सब्सटीट्यूटिंग लिखते हैं लेकिन चूंकि मैथमेटिक्स का मामला है तो इंग्लिश थोड़ी सी चल जाती है। देखिए अंडर रूट थ्री एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, under root three h is equal to h plus five. अब इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा, ये थ्री एच आएगा और ये एच इधर ट्रांसफर कर दो इज इक्वल टू फाइव, ये टू एच आएगा, five h is equal to five by two metre, यानी फाइव बाई टू मीटर ये height होगी। समझ में आई बात? करिए इसको। ओके, एक और समझ में आ रही बात आदित्य साहब? देखिए डायग्राम को फील करना पड़ेगा कि क्या क्या गिवन है, अपने आप समझ में आ जाएगा, टफ नहीं है। हाँ ठीक है, ये टू डायमेंशनल है, बड़े क्लासेस में थ्री डायमेंशनल पढ़ाई जाती है, अब तो हटा दिया सिलेबस से। थ्री डायमेंशनल भी होती है इसमें, थ्री डी टाइप की। जैसे एक क्वेश्चन है नाइनटीन, ऐसे ही मैं बता रहा हूं, एक क्वेश्चन है नाइनटीन, कह रहा है कि tree breaks due to the storm and the broken part bends so that the top of the tree touches the ground making an angle of thirty degree with the ground. एक पेड़ है कोई, मान लिया, देखिए ये पेड़ इस प्रकार से था पूरा, ए से लेकर के सी तक पार्ट था, पूरा पेड़ था। आंधी तूफान आया, इसका यहां से लेकर के बी से लेकर के सी तक का पार्ट ये टूट गया और ऐसे यहां पर आ गया, यहां पे गिर गया। वो उतना ही बड़ा होगा, ध्यान रखिएगा, यानी कि बीसी और ये आके टच कर गया बीसी डैश, यानी ये जो पार्ट होगा ये यही पार्ट लंबाई सेम होगी आपकी। अच्छा, और कह रहे हैं ये ग्राउंड से जो है थर्टी डिग्री एंगल बना रहा है, ये ध्यान रखिए ये एंगल कहां से बना रहा है जरूरी है। अगर वो कहता कि जो ब्रोकन पार्ट है वो ट्री के स्टेम से एंगल बना रहा है तो हम ये एंगल लेते, ये देखना पड़ेगा आपको।
The distance between the foot of the tree to the point where the top touches the ground is 8 metre, यानी ये जो distance है वो 8 मीटर है। तो कह रहे हैं find the height of the tower and sorry find the height of the tree. Height of the tree बोला उन्होंने, उन्होंने ये नहीं बोला height of the broken part है, height of the remaining part. यानी कि ट्री का मतलब ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट मिला के पूरा निकालना है, और ये वाला पार्ट इधर आ गया, सही कह रहा हूं मैं, ये जो पार्ट वाई था वो इधर आ गया। अब आपके इस ट्रायंगल में आप एंगल के हिसाब से अगर x निकालना होगा तो x और 8, एक अननोन और एक नोन। भाई देखिए, अगर आपने ऐसा कोई ऐसा Trigonometrical ratio ले लिया जिसमें x और y होंगे, दोनों अननोन, तो कहां से निकलेगा? तो x और 8 के हिसाब से इनके साइड के नाम क्या है <clears throat> बताएं भाई। X और 8 लें या तो y और 8 लें, x और y एक साथ नहीं ले सकते ना, दोनों अननोन है। तो ये परपेंडिकुलर बेस है, तो कौन सा Trigonometrical ratio लगा दें, tan। तो अगर आप tan 30 लगाते हैं, लगाते क्या वही लगाएंगे, तो परपेंडिकुलर आएगा x upon eight. Tan 30 की वैल्यू होती है one by root three is equal to x upon eight. चूंकि x निकालना है तो x की वैल्यू आएगी एट बाई रूट थ्री, अभी वैल्यू नहीं रख रहे हैं हम, ये x निकल आया। अब y निकालने के लिए क्या लें हम भाई, साइन कॉस टेन में क्या लें, यही मेन थ्री होते हैं इसलिए हम बात कर रहे हैं। बेस अपान हाइपोटेन्यूज, हाँ ठीक है, लेकिन हम कॉस लेंगे। Cos 30 is equal to base upon hypotenuse. Cos 30 की value quick, very good, root three by two is equal to eight by y. Y निकालना है ना, तो y को इधर लेके आओ तो सिक्सटीन बाई रूट थ्री आएगा। अब बताइए height ऑफ ट्री क्या है, that is x plus y. अब वैल्यू दोनों उठाइए और ऐड कर दीजिए, तो x की वैल्यू क्या है, एट बाई रूट थ्री। अब जो हम लिख रहे हैं वो विजिबल है, किस कलर से लिखा हुआ है, ये ब्लैक कलर दिख रहा है, नहीं मैं ब्लू कलर यूज कर रहा हूं, इसका मतलब ये कलर रीड नहीं कर रहा है वो। खैर, तो ये कितना आएगा, twenty four by root three. अब देखिए, जब भी हमारा आंसर जो होता है, ज़्यादातर केसेस में हम डिनोमिनेटर को रेशनलाइज कर देते हैं, तो रूट थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या आएगा, ऊपर आएगा twenty four root three upon three, यानी eight root three is the total height, height of the tree. अब ये ध्यान रखना आपसे पूछ क्या रहा है, टोटल height पूछ रहा है, ब्रोकन पार्ट पूछ रहा है, रिमेनिंग पार्ट पूछ रहा है, ये आपको देखना पड़ेगा। हो गया, यानी वो ब्लैक कलर दिख रहा है आपको। चलो अब ब्लू भी ब्लैक का गया, इतनी दूर जाके वो बेचारा ब्लू ब्लैक हो जाता है। <laughs> देखिए एक क्वेश्चन ऐसे ही लेते हैं, ये क्वेश्चन नंबर है आपका, अ, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री नंबर। देखिए ट्वेंटी थ्री नंबर, ये कह रहे हैं the shadow of the tower standing on the level ground is found to be forty metre longer. जरा समझिएगा, थोड़ा सा चेंज है। The shadow of the tower standing on a level ground is found to be forty metre longer when sun's altitude is thirty degree <clears throat> than when it was sixty degree. मतलब देखो सन्स एल्टीट्यूड का पहले मतलब समझिएगा। ये हमारा टावर है, ये भी एक टावर है। अब समझिएगा ये शेडो है, आप अगर शेडो रीजन में खड़े हो जाओगे तो क्या सन दिखाई पड़ेगा? कब दिखाई पड़ेगा सन? जब आप शेडो के बिल्कुल एंड पॉइंट पे आओगे, है ना। हम क्या हुए, यहां पर आए बिल्कुल एंड पॉइंट पे और यहां से सन को देखा तो सन यहां कहीं हमको सन दिखाई पड़ा, ठीक है। ये एंगल था, <clears throat> angle था आपका सिक्सटी डिग्री, ये शेडो की लेंथ थी एसी तक। अब हम थोड़ा सा शेडो की लेंथ बढ़ी और हम पहुंच गए डी पॉइंट पे और यहां से देखा फिर हमने सन को ऐसे, तो यहां सन कहीं दिखाई पड़ेगा हमको, और ये है थर्टी डिग्री। तो एल्टीट्यूड समझ में आया सन का, यानी जितने एंगल पे वो हमको दिखाई पड़ता है। और दिखाई, अब आप कहेंगे साहब यहां खड़े हो जाए हम, वो तो दिखाई पड़ेगा भाई, शैडो का क्या मतलब है। आप वहां से शैडो से बिल्कुल दूर खड़े हो जाओ, बोले वहां से भी दिखता है सन हमको, तो शैडो का कोई मतलब ही नहीं है। जहां से दिखना शुरू होता है, तो ये कह रहे हैं कि जो एल्टीट्यूड है वो जब सिक्सटी से थर्टी हो जाता है तो हमारी शैडो फोर्टी मीटर लॉन्गर हो जाती है। यानी पहले शैडो एक्स थी, अब ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है वो फोर्टी मीटर हो जाएगा, ऐसा बोला इन्होंने। तो कह रहे हैं कि find the height of the tower है, नहीं, हमने इतना 40 माना है ना, हमारा शैडो 40 बढ़ जाता है, पहले वाले शैडो से 40 लॉन्गर हो जाता है। तो जितना बड़ा पार्ट है, यानी हमने यहां से लेकर के यहां तक का पार्ट हमने जो है वो माना है ना, और height निकालना है आपको। यहां पर दो राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहे होंगे, <clears throat> दोनों राइट राइट एंगल ट्रायंगल में एक ऐसी साइड है जिसकी मुझे जरूरत नहीं है, ये बिना उसके काम नहीं चल रहा है, that is x. तो पहले ये राइट एंगल ट्रायंगल लेंगे, वहां से एक्स निकालेंगे, फिर बड़ा वाला राइट एंगल ट्रायंगल लेंगे, वहां पर एक्स का यूज कर देंगे। समझ में आया लॉजिक करना क्या है? तो इन, हाँ बताएं। अच्छा, इन ट्रायंगल एबीसी, ये बी पॉइंट यहां पर है, इन ट्रायंगल एबीसी हम टेन सिक्सटी लगाएंगे तो आएगा perpendicular h upon x. Tan sixty की value quick root three is equal to h upon x. हमें गायब किसको करना है यहां पर? एच को गायब करना है, एक्स को गायब करना है। तो मैं यहां से एक्स की वैल्यू निकाल लेता हूं, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी? एच बाई रूट थ्री। ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया। <clears throat> अब मैं ट्रायंगल लेता हूं A B D. In triangle A B D tan thirty perpendicular फिर एच आएगा, बेस आएगा forty plus x. Tan thirty की value one by root three h by forty plus x. अभी नहीं रख रहा हूं, <clears throat> क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए। तो यहां पर लिखे दे रहे हैं forty plus x is equal to h root three. अब पुट कर दिए वैल्यू एक्स, एक्स की, तो फोर्टी प्लस एक्स की वैल्यू क्या है? H by root three is equal to h root three. अब इसे आप मैथमेटिकली कैलकुलेट कर सकते हैं, इसको <clears throat> एच को ट्रांसफर कर दो उधर, तो आएगा forty is equal to h root three minus h by root three. यहाँ रूट थ्री एलसीएम हो जाएगा, तो ऊपर आएगा three h minus h is equal to forty, तो forty is equal to two h by root three, तो एच की वैल्यू आएगी forty root three by two, बोले तो ट्वेंटी रूट थ्री मीटर। जरा कैलकुलेशन देख लीजिएगा, कभी-कभी कहीं पर वो जल्दबाजी में कैलकुलेशन स्लिप कर जाता है।
एक एग्जाम्पल मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, बहुत बहुत प्यारा सा एग्जाम्पल है। <clears throat> एग्जाम्पल नंबर 35 है, समझना है बस, केवल डायग्राम से मैं समझा दूंगा, समझ में आ जाएगा। देखिए डायग्राम बन गया ये, तो इस ये टफ टफ दिख रहा है आपको। देखो जो जिन फिगर्स के बारे में बात कर रहे हैं वो फिगर हमारे डेली नज़र में पड़ते हैं, टावर है, ये है, एलिवेशन, एंगल से सब जानते हैं, ठीक है। तो ये एलिवेशन है, जरा देखिए ध्यान से। तो एग्जाम्पल 35 कह रहा है कि if the angle of elevation of a cloud from the point h meter above the lake is alpha, the angle of elevation of the cloud from a point h meter above the lake is alpha. पहले इतनी बात हम कर लेते हैं। देखो <clears throat> ये लेक है, ये लेक का लेवल हमने बनाया। अब यहां कहीं क्लाउड है और हमें इस क्लाउड को देखना है। एक्चुअली ये क्लाउड यहां से लेक से ऐसे यहां पर होगा। हम जहां से देख रहे हैं वो पॉइंट लेक से एच मीटर एबव है, यानी हम यहां कहीं हैं एच मीटर एबव, यानी यहां जब हैं तो आप सिंपल सी बात, हम सीधे देख रहे थे और ये पोजीशन क्लाउड की थी, तो क्लाउड को देखने के लिए हमको अपने आंख को अल्फा एंगल से उठाना पड़ा। सही कह रहा हूं मैं? फिर कह रहे हैं कि and the angle of depression, आगे बोलते हैं and the angle of depression of its reflection in the lake is beta. देखो अब क्या इस रिफ्लेक्शन से इस पॉइंट से कोई मतलब है? आपका क्लाउड सीडी है तो रिफ्लेक्शन तो बिल्कुल इसके अपोजिट यहां पर आएगा, सी डैश पे नहीं आएगा। और आप सीधे यहां देख रहे थे और आप ऐसे मुड़ गए, तो यानी कि आप इसको ऐसे देखने लगे, तो ये बीटा बोल रहे हैं डिप्रेशन। <clears throat> तो कह रहे हैं हाइट ऑफ द क्लाउड निकालना है। हाइट ऑफ द क्लाउड कहां से, यानी यहां से पूछ रहे होंगे, ये पूरा आपको निकालना है कैपिटल एच। डायग्राम समझ में आया? <clears throat> अच्छा देखिए, अगर लेक्स के लेवल से एच हाइट तक क्लाउड था तो उसकी रिफ्लेक्शन कितनी हाइट पे होगी? अरे मतलब वो उससे डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं है, यानी ये भी तो एच हाइट होगी नीचे। अच्छा इसको एल पॉइंट मान लो, एम पॉइंट मान लो। अब देखो ध्यान से, <coughs> कौन सी ऐसी साइड है जो दिक्कत कर रही है, उसके बिना काम नहीं चलेगा और जरूरत नहीं हमको है।
दोनों ट्रायंगल में एक ऐसी साइड जो दिक्कत क्रिएट कर रही है, ये इसको मैंने एक्स मान लिया, तो दो राइट एंगल ट्रायंगल आपको दिख रहे हैं जहां पे अल्फा बीटा है। एक तो आपका बीएमसी दिख रहा है, बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, और एक बीएमसी डैश दिख रहा है। दोनों से एक्स निकाल के इक्वेट कर दो, काम बन जाएगा। समझ में आई बात नहीं आई? तो देखिए हम लेंगे triangle in triangle BMC, tan alpha लेना पड़ेगा, height ऑफ द क्लाउड। कभी कभी ये बदतमीजी कर देते हैं, ये कहते हैं distance of the cloud from the point of observation, यहां से दूरी पूछ लेते हैं, फिलहाल height पूछी है। तो देखो टेन अल्फा में परपेंडिकुलर होगा सीएम और बेस होगा बीएम। अब बताओ इसमें सीएम की वैल्यू कितनी है, ध्यान से बताइएगा। सीएम की वैल्यू, सीएम, सीएम परपेंडिकुलर की वैल्यू ये, ये कि-, कितनी है? हाँ, capital H minus small H है ना, और अपान एक्स है। हमको गायब किसको करना है? एक्स को। तो यहां से एक्स की वैल्यू निकाल लीजिएगा, तो एक्स की वैल्यू आएगी capital H minus small H upon tan alpha. सही मैं कह रहा हूं, पहली बात। अब दूसरा राइट एंगल ट्रायंगल कौन सा दिख रहा है आपको? बी एम सी डैश दिख रहा है। In triangle B M C dash, B M C dash tan beta लगा दें तो परपेंडिकुलर क्या आएगा? एम सी डैश और बेस आएगा बी एम। तो tan beta is equal to M C dash की बताओ वैल्यू कितनी होगी? ये पॉइंट से लेके रिफ्लेक्ट, क्लाउड के रिफ्लेक्शन की दूरी कितनी होगी? हाँ, capital H plus small H upon ये एक्स है, फिर यहां से एक्स निकाल लो तो एक्स क्या निकलेगा? Capital H plus small H upon tan beta. अब देखिए दोनों इक्वेशन से एक्स की वैल्यू को इक्वेट कर दो या यूं कह दो ये एक्स की वैल्यू उठा के यहां रख दो, कुछ भी आप कह दो। तो बाई इक्वेशन वन एंड टू, तो मैं दोनों को इक्वेट कर देता हूं। इक्वेट वाली बात समझ में आ रही ना? दोनों एक्स की वैल्यू इक्वेट किया या हमने दोनों को डिवाइड कर दिया, एक्स कट गया, या हमने यहां से एक्स की वैल्यू उठा के यहां रख दी, बात वही है। तो मैंने इसकी वैल्यू रखी तो capital H minus small H upon tan alpha is equal to capital H plus small H upon tan beta. अब साफ साफ दिख रहा है कि हमको कैपिटल एच निकालना है तो we have to do cross multiplication. अब इसको आप क्रॉस मल्टीप्लाई करिए और चूंकि कैपिटल एच निकालना है तो उसकी सभी टर्म्स को एक तरफ ट्रांसफर करिए, तो ये क्या आएगा, इसको हम निकालेंगे तो आएगा capital H tan beta minus, इसमें इधर लिखेंगे हम, ये नोट कर लिया है, डायग्राम समझ में आया कि नहीं आया? हाँ, मेन क्वेश्चन क्या है, क्या रहा है ये ध्यान रखिएगा, बहुत बड़ी बात है। देखो मैंने ये टर्म हटा दीजिएगा, मैंने इसको जब कैलकुलेट किया तो आ गया capital H tan beta minus small h tan beta is equal to capital H tan alpha plus small h tan alpha. अब कैपिटल एच के जो टर्म है उन्हें एक तरफ कर दो, ये कैपिटल एच कंटेन करता है, ये कैपिटल एच करता है, और कैपिटल एच कॉमन ले लो तो ये आ जाएगा tan beta minus tan alpha, और इसमें जाके स्मॉल एच कॉमन ले लो तो tan beta plus tan alpha, तो कैपिटल एच की वैल्यू आएगी small h tan beta plus tan alpha upon tan beta minus tan alpha. बात समझ में आई?